हेलो अव्रीवन नमस्ते वेल्कम बैक टू क्लास बाइब अविता गुपता होक्स एजुकेशनल इंस्टिट्यूट स्वागत है आप सभी का आज की इस क्लास में और बहुत ही इंपॉर्टन क्लास है बहुत ही इंपॉर्टन टॉपिक है जो मैं आप लोग के साथ में डिस्क सब कुछ हम डिस्कस करेंगे आज की क्लास में तो इसको आप ध्यान से सुनिए एक्ट से लेकर एड़ बहुत ही इंपॉर्डन है आप लोगों का बच्चे कर रहे हैं उसमें पेपर वन में पेपर आप लोगों का प्याजी की त्योरी है और जो आप लोगों की तियोरी सब्सक्राइब करने वाली हूं और इसको आप ध्यान से देखेगा तो यह जैसा कि मैंने बताया सभी एक्जैम्स के लिए बहुत इंपॉड़ेंट है जो बच्चा एमेड कर रहे हैं या एमेड कर रहे हैं स्पेशल एजुकेशन सो उनके लिए भी बहुत इंपॉड़ेंट ह इसमें सबसे पहले जो है हम थोड़ा सा प्याजे के बारे में जान लेते हैं जीन प्याजे के बारे में कि कौन थे वह उसके बाद में हम जो इंके कॉंपनेंट दिखेंगे जो इनकी ठीओरी है उसके बाद में सिटेजिस зंकी हम बटए वन पाइ बारे आ्चरा स Durham करेंग इसको कहते हैं और जो मेरी मेरी क्लासिस होती है वह हिंदी मेडियम स्टुइटिंट्स के लिए ऊथा नहीं है कि इंग्लिश में लिखा है तो उनको समझ में नहीं है क्योंकि मैं Ohh यहारी किसे करती हूं कि इंग्लिश दोनों बच्चों को अच्छे से आ जागी कि ओल्रेडी इंग्लिश में है बच्च मेरे एक्स्प्लेइन में करती हूं दोनों लेंग्विजिस हैं और इसमें आपको जो बहुत जादा डिफिकल्ट वर्ड्स हैं वह भी मैंने आप लोगो है जब हम human intelligence की बात करते हैं और it was originated by the Swiss developmental psychologist Jean Piaget 1896-1980 और यह किसके दोवार बनाई गए यह जीन प्याजे के थियोरी जीन प्याजे ने इसको प्रोपागेट किया था और यह जो बनाई गए थी जीन प्याजे का जो टाइम रहा था 1896 से लेकर 1980 तक का रहा था स्वीश साइक इसको हम क्या है विकास आत्मक चरण सिधान्त भी बोलते हैं इसको उन्होंने अमूट प्रतिकात्मक तर्क बोला अब्स्रेक्ट सिंबॉलिक रिजनिंग इस लिए जो भी कॉंट्रिबूट करते हैं तो इसलिए जो भी कॉंट्रिबूट करते हैं उसमें कंपैरिशन तो होता है किसने किस तरह की थियोरी बनाई है बेसिक कॉंपनेंट्स टू प्याज इस कॉगनिटिव थियोरी तो देखिए प्याज की कॉंट्रिबूट की थियोरी है इसके जो बेसिक प्याज की कॉंपनेंट्स है और भूत ही घटक है यह तीन आप लोगों के तो इनको आज हम डिसकस करने वाले हैं डिटेल में डिसकस करेंगे तो जिसमें आपका फॉर्स कॉंपनेंट आता है इसमें भी सीटाट यह से जो आप लोग वी घ्येचेस आते हैं यह एक्टीट एग्जाम में कॉश्कन को जेम आता है तो इसमें प्रोसे से अम डिटेल में आज हम पढ़ने वाले कि स्टेट ख्या कि सबसे पहले बात इसकी माजиться प्याजे को अग्याजे को प्याजे को बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक बोला यानि कि एक बनियाद बोला जिससे कि क्या है किसी भी बच्चे का बियेवियर वह डिफाइन होता है और वह अपनी नॉलिज को और इसका है तो प्याजे believe that inborn babies have some innate schemas तो बच्चे को जो प्याजे हैं उनका मानना है जो inborn babies होते हैं यानि कि बच्चे जनम ही लिए होते हैं उनके अंदर क्या innate schemas होते हैं वो भी क्या कि रिफ्लेक्स action करते हैं नेक्स इन्हों ने बोला this neonatal schemas are the cognitive structure underlying innate reflexes और यह जो neonatal schemas है जो जनम से ही बच्चों को मिले होए हैं यह क्या है कि एक जो reflex action है वो उसके जरीय हमें डिखता है तो अगर हम बच्चे का cognitive structure देख रहे हैं तो हमें क्या innate reflexes देखने के लिए मिलते हैं यह किसकी बात हो रही है य innate child की जो कि बहुत ही छोटा बच्चा जनम लेता है जब तो for example babies have a sucking reflex which is triggered by something touching the baby's lips तो for example इसमें लिया गया है कि जो बच्चे का sucking reflex है यारी कि जब भी कोई उसके बच्चे को होट को touch करेगा ना थोड़ा सा तो बच्चा क्या है sucking करना शुरू कर देता है कि जैसे कि उसको मतल मिले वाला है खाने के लिए तो यह क्या है यह innate reflex है जो बच्चे को मिला है जनम से नेक्स इसके अंदर आप का जाता है एसके माइस उसके माइस उसके मारी प्राइज हैं कि जो हमारे माइन में पहले से सहत है कि जैसे कि इसमें एक एक ग्जांपल लिया गया है कि कोई व्यक्ति है वो restaurant में गया है वहाँ पर उसने कुछ खाना order किया खाना order करने के लिए उसने menu को देखा उसमें जो कुछ select किया फिर food order किया खाने के बाद फिर उसने bill pay किया और तो इस सब को हम क्या बोलते है यह भी उसका schema है basic यह वहाँ पर उसको आगे कोई suddenly सिखानी है कि यह ऐसे देखना है menu ऐसे order करने है यह उसके schema के अंदर है और इसको हम क्या बोलते है इसको script भी बोलते है नेक्स के अंदर आ जाता है हमारा process that enables the transition from one stage to another तो देखिए इसमें हमने बात की जो process है जिस process से क्या है एक स्टेज से दूसरे स्टेज में जाते हैं क्योंकि ऐसा तो नहीं कि sensory motor से आप अगर second stage में जा रहे हो तो एक दम से सडनली चलेगे तो वो जो process किसके थूँ है वो process क्या है उस process को हम लोग जान लेते हैं तो उस process के अंदर आप लोगों का आता है assimilation, equilibrium, new situation, dis equilibrium और accommodation इसको हम बोलते हैं हिंदी में आत्म साथ करन, संतूलन, नई प्रस्ति, असंतूलन, सामंजे से या समायोजन अभी किस तरीके से work करता है इसको हम देखते हैं तो देखिए assimilation, assimilation यानि आत्म साथ करन करना, आत्म साथ करन करना का मतलब क्या होता है कि किसी चीज को आपने सीखा है, यह जैसे माली जीए, कि आपकी जो आपने कोई animal देखा, आपने dog देखा, और dog क्या था बाग कर रहा था, उसके दो पैर थे, एक tail थी, तो, sorry, four legs थे और एक tail थी, और छोटा था height में, आपने की ममी ने आपको बताया कि क्या है, एक dog है, तो आपने उसको क्या करा, assimilation कर लिया, उसको आत्म साथ करन कर लिया, उसको जान लिया, अब जब किसी चीज को आपने जान लिया, तो क्या हो गया है, आपे equilibrium हो गया, अब equilibrium करने के आपको बताया कि नहीं बेटा यह एक dog नी एक cow है, यानि कि यह कुत्ता नी एक गाए है, तो आपको यह क्या हो गया, इसमें असंतुलन हो गया, कि यह actual में है क्या है, एक दम से, यह ममी ने डॉग जैसा बताया, तब यह डॉग तो बड़ा लग रहा है, तो यह असंतुलन हो गया, असंतुलन के बाद जब ममी ने बताया कि नहीं गाए है, यह डॉग नहीं है, और यह वाइट कलर की होती है, तो इसमें आप लोग आपने क्या करा, असंतुलन के बाद में इसको सामंजस से बठाया और समायोजन कर लिया, यानि उस चीज को समझ लिया, एकोमोडे अब नहीं परस्तिती फिड से आ गई आपकी, कि आपने देखा एक किसी बिल्ली को वाइट कलर की थी, उसके भी 4 लैग थे, उसके भी एक टेल थी, तो बच्चे को हुगा कि यह तो काओ ममी ने बताया तो बड़ी वाइट कलर की होती है, पर यह तो वाइट कलर की होती है, है ना नई सिच्वेशन हो गई, डिस इकलिब्रियम हो गई अब यह, डिस इकलिब्रियम के बाद में फिर से ममी ने बताया कि नई बेटा यह वाइट कलर की है, बड़ी इसको हम बिल्ली बोलते है, कैट है यह, तो यह जो है, यह गाय नहीं होती है, तो अब आपने वो कर लेंगे, एकलिब्रियम करेंगे, फिर नई सिच्वेशन आएगी, फिर डिस इकलिब्रियम होगा, फिर एककमोडेशन होगा, तो इस तरीके से यह जो प्रोसेस है, चलता रहेगा, आत्मसात्करन, संतूलन, नई प्रिसिती, असंतूलन और सामन जसे का, तो यह क्या है, एक स्टेज से दूसरी स्टेज में जाने का, यानि कि जब आप फर्स स्टेज में होगे, तो फर्स स्टेज में आप इस प्रोसेस से जाएंगे, फिर आप दूसरी स्टेज में आ रहे हैं, कुछ नहीं चीज़े सीख रहे हैं, फिर वहाँ पर डिस इकलिब्रियम भी होगा, काफी recommendation भी होगा और इसमें जो आपके सबसे ज्यादा question पूछे जाते है टैट exam में वो होते हैं आपके assimilation और recommendation से तो इस चीज को आप धियान रखेगा next इसके अंदर आता है आप लोग का stages stages of cognitive development theory of PIAJ यानि PIAJ के संग्यानात्मक विकास के चरण तो mainly four stages है इसकी जो PIAJ ने दी है हम लोगों को तो four stages कौन-कौन सी है इसमें हमारी first stage जो आती है वो है हमारी sensory motor stage, pre-operational stage, concrete operational stage और formal operational stage इसको बोला जाता है अब एक-एक stage को हम deeply पढ़ने वाले हैं तो इसको आप लोग ध्यान से समझेगा क्योंकि sensory motor stage को भी क्या है, parts में हम divide करते हैं और यह parts को जानना बहुत जरूरी होता है क्योंकि बहुत ही कम होता है कि जो बच्चों को सिखाया जाता है कि sensory motor में भी आप लोगों के parts होते हैं लग-लग तो इन parts में जब हम आते हैं sensory motor stage यानि समवेधी पेशी अवस्था में तो इसमें जो सबसे पहली stage आती है वो stage आती है आपके stage of reflex activities सहेच किरियाओं की अवस्था और यह जो अवस्था होती है आपकी क्या है birth से 30 days तक तो देखें from birth to 30 days only जो stage होती है यह और at this stage the child performs reflex action only तो य going moving or interesting objects with the eyes यानि कि कोई भी आप जैसे कोई interesting object है या फिंगर दिखा रहे है तो बच्चा अपनी eyes move करेगा over the first six week of life these reflexes begin to become voluntary actions तो जो starting six weeks होते है उसमें जो reflex action होते है क्या होते है यानि कि पहले बच्चा देख रहा है फिरो पुसकी मर्जी है कि आप वो देखे या ना देखे ठीक है ना तो यह सवच्छी कारेगवाई हो जाती है next इसके अदर आपकी second sub stage आती है sensory motor की वो है stage of primary circular reaction इसको हम हिंदी में क्या है प्रमुक्वरती अनुकरियाओं की अवस्थ इसा भी बोलते हैं और यह जो stage होती है आप लोगी कहां से यह stage आप लोगी रहती है from one to four months ठीक है ना at this stage the reflex action of the children are changed by their feelings and experience यहां पर जो reflex actions है वो क्या है change हो जाते हैं बच्चे की feelings and experience के अनुसार जो उसके अनुभव हो जो feeling कर रहा होता है these are repeated again and again and that is why these are called circular और जो actions होते हैं repeat होते हैं और इसलिए इसको क्या बोलते हैं circular होते हैं यानि कि जैसे माली जो बच्चे को भूख लग रही है तो उसने रोना शुरू कर दिया कि उसको पता है कि मुझे रोंगा तो मुझे मिल जाएगा खाना तो यह कि है circular कि उसको जब भ कि स्टेज ओफ सेकेंडरी सर्कुलर एक्टिविटीज जिसको हम बोलते हैं गोंड वृत्तिय अनुकिरिया की अवस्था तो इसमें क्या है दे स्टेज ओफ दूरेशन ओफ दिस सबस्टेज इस फोर टू एट मन्त जो इसका टाइमिंग रहेगा आप लोग का फोर टू बच्चे किसी बी चीज को चुएगा और उसको इदर उदर फैक देगा यानि कि उसको से कोई मतलब नहीं कोई उससे लगाब नहीं उसको बस देख रहेगा और बच्चे इस तरीके की एक्टिविटीज करते हैं जो आप लोगों को बहुत अच्छी लगती है जैसे हाथ प स्थेक्च की फूर्थ सबसे ऐ आप लोगो की स्टेज ओफ कोईनेशन ओफ सेकेंडरी इसके मेटा टो इसको हम बोलते हैं गोड नहंने से समन्वे की अवस्था तो गोर्ण इसके मेटा यानि कि जो से coordinated होते हैं तो उसमें समन्वे की अवस्था है ये तो इसके अंदर क्या-क्या चीज़े हैं ये देख लेते हैं हम तो ये जो stage है आप लोग की this is a stage exist from 8 to 12 month तो ये stage आप लोग की 8 से 12 महीने तक की होती है इस stage is associated primarily with the development of logic and the coordination between means and ends यानि कि ये जो stage है 8 से 12 महीने की जो stage है इसके अंदर क्या है logic बच्चे के अंदर आने लगते हैं और वो जो भी चीज़ है और क्या चीज़ है और उसका end क्या होगा उसमें coordination बठाने की बच्चा कोशिश करता है this is an extremely important stage of development holding what PRJ calls the first proper intelligence और ये क्या है बहुत ही important stage है PRJ की जो sensory motor के अंदर आती है क्योंकि इसमें क्या है कि बच्चा जो first proper intelligence अगर आप से पूछा जाए कि first proper intelligence के इस stage माती तो sensory motor stage आती है अगर उसमें भी सब stages दे दी जाएं आपको तो वो stage क्या होगी आप लोगी stage of coordination of secondary schematas और इसमें आप लोगों का this stage marks the beginning of goal orientation and the deliberate planning of steps to meet an objective यानि की बच्चा क्या है इसमें एक goal orientation शुरू कर देता है कोई goal बनाने शुकरता है और उसको पहुंचने तक कोशिश करता है मान लीजिए example के लिए कि आप पे कोई toy है या मान लीजिए कार की चावी है आपने एक उस पे पैनल पे रख दी है बच्चे का target क्या है कि मुझे वो चावी उसने वो देख लिया है और उसको लग रहा है मुझे यह चावी चाहिए मैं इससे खेलूंगा तो वो planning करने लगा कि मुझे उस तक जाना है और उसके बीच में अगर कोई चीज भी है तो वो उसको हटा के उस तरफ जाने की कोशिश करेगा और अगर बिल्कुली हटक जाएगा तो रोना शुरू कर देगा है ना तो यह क्या है कि उसने एक planning उसमें बनाना शुरू कर देगा यानि कि वहाँ पर intelligence बच्चे के अंदर आ रही है नेक्स्ट इसके अंदर चिल्डरन लर्न स्कीम और बनाते और उसको जर्नलाइज भी करते है जैसे कि बच्चे का अभी वने एक जामपल दिया कि बच्चे ने एक कार की चावी है उसको बहुत अट्रेक्टिव लग रही है और उसको ने आपके पैनल पर रख दिया आपने तो वो उस तक पहुचने के लिए कि है स्कीम बनाएगा कि मैं अब यहां से जाता हूँ अगर बीच में कोई चीज होगी न तो उसको हटाने की कोशिश करेगा और ऐसी चीजे जो हटानी पा रहे है तो वो रोना चुरू कर देगा यानि कि अब वो क्या है कि उसको जर्नला इस स्टेज के अंदर क्या क्या चेंजिस है यह भी हम देख लेते हैं यह जो स्टेज है आप लोग की रहती है 12 से 18 मंस यानि कि 12 से 18 महीने यानि एक से देड़ साल तक का जो बच्चा होता है तो यह स्टेज वो होती है इन इस स्टेज इसमें बच्चा क्या के ट्रैल अंड एरर मेफ़ेंट से किसी भी आपजेक्च को या किसी पी चीज को करने की कोशिश करता है यानि मान लिजिया अगर उसको एक बोतल का ढखान लगाना है आपने एक बोतल दे दिया उसको ढखन दे इस लोगाने तो जानी देगा ना बोटल पर वो तब तक उसको कोशिश करता रहेगा तो यह क्या है trial and error method कि वो यूज कर रहा है इस stage is associated with the discovery of new means to meet goals यहां पर क्या है कि अपने goals तक पहुंचने के लिए क्या new discovery भी बच्चा करता है कि किस तरीके से उस चीज को किया जा सकता है प्याजे describes the child at this juncture as the young scientist conducting pseudo experiment जिसको हम चदम प्रियोग भी बोलते हैं और चदम प्रियोग का मतलब होता है विज्ञानी को तथ्यात्मक to discover new methods of meeting challenges तो इसका हम मतलब जान लेते हैं कि basically होता किया है तो देखिए सबसे पहले तो आप ध्यान रखिए कि जो young scientist बच्चों को किसने बोला प्याजे ने बोला इस तरह के का question भी CTAT में आ चुका है और यह आप लोगों के क्या है कि जो young scientist क्यों बोला है क्योंकि जो बच्चा है वो क्या है किसी भी तरीके से किसी अपना अगर उसने कोई गोल बना ले तो उसको पूरा करने की वो पूरी कोशिश करेगा उस challenge तक पहुचने की कोशिश करेगा उसके लिए वो new methods discover करेगा find out क तो यहाँ पर इसलिए यहाँ पर pseudo experiments बोला है कि वो conduct करता है pseudo experiments यानि की छदम प्रियोग जिसको हम बोलते है विज्ञानिक या तथ्यात्मक इस words को आप लोग ध्यान लगी का important थे इसलिए मैंने इस वे add कि आप लोगों के next इसमे sensory motor की जो six stage आती है वो आती है stage of invention of new means through mental coordination य यहाँ पर ठीक है न तो इसको cycle है न आप खो जाएगे क्योंकि देखिए Hindi medium English medium सबके लिए होते हैं तो गलत ना हो किसी के लिए भी तो यह जो stage है आप लोग की रहती है 18 to 24 months यह आपकी sensory motor की six stage है stage of invention of new means through mental coordination तो और इसमें कहा है during this stage चिल्डरन स्टार्ट अंडर्स्तेंडिं the existence of those already seen objects in their absence object permanence यानि की अब यहाँ पे बच्चे को क्या है object permanence आ जाता है यानि कि पहले क्या था आपने कोई चीज है बच्चा देख के रो रहा है आपने उसको हटा दिया बच्चा भूल गया अब क्या है कि आप भी कोई चीज है उसके सामने आपने हटा दी पर उसको य ही है तो यह चीज कौन सी स्टेज में आती है यह आपकी सैंसरी मोटर स्टेज के सिक्स जो सब स्टेज इसके अंदर आती है बहुत ही इंपोर्टेंट है क्योंकि object permanence से भी question आप लोगों का पूछा जाता है next इसके अंदर आप लोगों की देखिए जो first stage थी sensory motor stage इसकी हमने जो six stages है वो देखी उसकी क्या features है वो हमने देखिए अब इसके अंदर आता है आप लोगों का second stage second stage को हम बोलते है pre operational stage जिसको हम बोलते है प्राक संक्रियत आत्मक अवस्था यह अवस्था होती है आप लोग का first तो है इसके अंदर pre conceptual period, conceptual period जिसको हम बोलते है पूर संक्लनात्मक काल यह अवस्था और second है हमारा intuitive period जिसको हम बोलते हैं अंतरदशी अवस्था तो देखिए यह जो है आप लोगों का UGC net में आप लोगों का question आया हुआ है उसमें आपको stages दी गई थी generally जो बच्चों ने stages सीखी होती है वो four stages उन्होंने सीखी होती है जिसमें उनका sensory motor stage, pre operational stage, concrete और formal आ जाता है पर यह जो दो stages से इसको miss कर देते हैं बच्चे बहुत से इसको नहीं पढ़ते हैं और जबकि यह आपको UGC net में आ चुका था यह stages थी सारी इनको series में लगाना था क्रमबद करना था इनको तो इसमें से ही आप लोग का एक stage थी pre conceptual period और intuitive period तो अब इसके क्या features है हम इसको देख लेते हैं actually में जो pre operational stage है आपकी 2 से 7 साल की two parts में divide होती है first stage है pre conceptual period यह आपका two to four years का होता है second है आप लोग का intuitive period यह आप लोग का होता है four to seven years का अब इसमें एक क इसके features देख लेते हैं क्या है तो देखे pre operational stage की जो first stage है वो है pre conceptual period and the sub stage has the following main feature जो इसके main features है क्या है सबसे पहला है this sub stage ranges from two to four years यानि कि जो stage है कौन क्या रहती है यह 2 से 4 साल तक ही रहती है second is during this period children often learn by imitation and play यह जो stage होती है इसमें बच्चे कैसा सीखते हैं imitation and play के द्वारा सीख यानि दूसरों को देखकर किसी भी चीज को देखकर और खेल के द्वारा सीखते हैं next stage में third point children consider only their ideas as correct यानि कि इस stage में जो बच्चे हैं सिर्फ अपने ideas को ही सही मानते हैं बाकी सब गलत मानते हैं उनको कि हमने जो कर दिया हो सही है next stage में in this stage animism is in excess यानि children takes non-living objects as living objects यानि क इस stage में क्या है animism होता है animism को हिंदी में हम बोलते है जीववाद जिसमें क्या है जो भी non-living things है उसको क्या है बच्चा living objects मानता है यानि कि जेविक मानता है वो और इससे आप लोग का TED exam में questions आ चुके हैं आप लोग के कि animism जो है वो किसी stage में आता है वो किसी stage में अगर उसमें भी आपका option दे दियेगा है कि जैसे pre-conceptual period है या फिर intuitive period है तो वो pre-conceptual period के अंदर आप लोग का आएगा animism ठीक है न और इसमें क्या है जैसे कि एक example में ले रहती हूं कि बच्चा अपनी doll से बात कर रहा है कि चलो खाने का time हो गया खाना खालेते है यानि कि जो डॉल उसकी non-living thing उसको कैसे consider कर रहा है वो living thing की तरह consider कर रहा है as a human उसको consider कर रहा है next point है इसके अंदर children identify objects by their name in the early part of this stage for example all men are papa यानि कि जो stage होती है न बच्चे की pre-conceptual period इसमें क्या है बच्चा किसी भी चीज का जैसे कि अब हर्वाद JEK चीज को वही घोल रहा है जैसे कि अबने papa को के कह रहा है कि अपने पापा को तो पापा की कहेगा खेर तो उसने देखा कि यह जो घर में एक आदमी घुम्रा है वो मेरे पापा है तो यानि कि जितने भी आदमी है मेरे पापा होंगे तो यहां पर आल मैना पापा कि जितने भी लोग है उनको क्या है पापा पापा कर रहा है वो तो यह क क्या है किसी सेज में आता है आप पर परी कंसेप्शियल पीरिएड के अंदर आ रहा है यानि कि वो सभी को क्या एक जैसा ही कंसीडर कर रहे है नेक्स्ट है यहाँ पर देयर थिंकिंग एंड रिजनिंग इस क्वाइट इल्लॉजिकल एड इस स्टेज यानि कि बच्चों की ज इस सब ना टो इंडक्तिव है न डिटक्तिव है यानि कि ना तो ही आगमनातमख है या निग्मनातमख इसको बोला जाता है था इम्गलिश महें थोड़ा निगमन नहीं इंप्रेकरती के अंदर For example, a cow is white and big, hence all white and big animals are cow जैसे कि एक example यहाँ पर देखे है कि अगर cow है, white है, big है तो जितने भी white और big animal होंगे, सब cow होंगे यह बच्चे ने consider कर दिया, तो यानि कि यह क्या है, illogical है Next, इसमें their thinking is much imaginative and away from reality जो बच्चों की thinking होती कैसी होती है, imaginative होती है Next, इसके अंदर आजाता है, the child sees the world only from his own standpoint यानि कि जो बच्चे के ने अपनी एक सोच बना ली है, उसी से क्या है, वो दुनिया को देख रहा है He thinks sun and moon are following him, यानि कि वो सोचता है कि जैसे चांद है, सूरज है वो क्या है, उसको follow कर रहे है, rain is for his happiness यानि कि बारिश हो रही है, तो उसकी खुशी के लिए हो रही है This प्याजे has termed as egocentric nature of child और इसको बच्चे को, इसको जो प्याजे ने term गया हो, क्या है, egocentric बोला है कि इसको egocentric term बोला है, कि अगर बच्चा ऐसा सोच है कि सब उसके लिए हो रहा है तो यह क्या है, egocentric है, तो यह term भी egocentric पे भी question आप लोगों का पूछा गया है तो यह भी आप लोगों का किस में आएगा, pre-operational stage में आएगा और उसमें भी option दिया होंगे, तो pre-conceptual period आप लोगों का आएगा Next के अंदर आता है, intuitive period तो देखिए जो intuitive period की timing है आप लोगों की, यह timing आप लोगों की रहती है, 4-7 years, this period ranges from 4-7 years, during the period children learn language, इस period में क्या है, बच्चे language सीखते है, जैसे कि यह चार से साथ साल का बच्चा है, आगर स्कूल में जा रहा है, तो nursery kg, kg के अंदर वो होता है, तो kg से वो फिक्या language सीखना शुरू करता है, शुरू तो वह थे, 3rd से ही कर देता है, 3 साल से ही कर देता है, बच्चे इस starting होती है, ठीके ना, तो 4-7 years में बच्चा language को सीखना शुरू करता है, children from various concepts during this stage, और इस stage में बच्चा बहुत सारे concepts भी बनाता है, बहुत सारे games खेलता है, बहुत सारी activities देखता है, जो उसके thinking होती है, वो भी logical होने लगती है, जो next point में है, children start thinking and logic, यानि बच्चे सोचना शुरू कर देते हैं, और logic भी लगाना शुरू कर देते हैं, यह कोई चीज किस तरीके से होगी, जैसे कि इसका बहुत सिंपल सा है, मैं एक example लेती हूँ, कि जब बच्चा first में आ जब बच्चा सोच रहा है, जो भी logic लगा रहा है, जो भी logic लगा रहा है, जो कोई sequence नहीं होता, आप उसे reason नहीं बो सकते कि क्या reason है इसका, up to six years of age, abstract concepts are also formed along with concrete concepts, यानि कि छे साल तक आते आते, जो बच्चा है, उसके अंदर क्या है, abstract concept भी आने लगते हैं, यानि कि concrete concept तो बच्चा सीखता ही है, starting में सबसे, concrete मतला कि जो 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 उसके सामने है, मूर्थ चीजों के बारे म वो सीख रहा है, पर उसके साथ साथ जो abstract concept है, यानि कि जो अमूर्थ संप्रते हैं, उनके बारे में बच्चा सीखने लगता है, यानि कि जो चीजों उसके सामने नहीं है, they learn more by cramming, तो बच्चे किसके ज़ारा ज्यादर चल्दी सीखते हैं, cramming, cramming का मतलब बहुत है, कि इस चीज को बार-बार बोल कर है, repeat करके, in this period the child is not self-centered or selfish, इस period में जो है बच्चा self-centered नहीं होता, selfish नहीं होता, he acquires knowledge by coming in contact with others, यानि कि बच्चा इस stage में जो knowledge ले रहा है, वो क्या है, दूसरों के contact में आकर सीखता है, in this stage he gradually learns the symbols, इस stage में क्या है, बच्चा symbols को सीखता है, symbols क् symbols किसी बच्ची chain हो सकते हैं, signs होते हैं, जैसे हम language सीख रहे हैं, language में अगर हम alphabets बना रहे हैं, तो वो भी तो symbols ही है जो बच्चा सीख रहा है, अच्छे से, तो उनको भी उसमें एक logical way में बच्चा सीखना शुरू कर देता है, at this stage the child is unaware of cause-effect relationship, तो यह जो stage होती है, इसमे बच्चा cause-effect relationship से aware नहीं होता है, cause-effect यानि कि कोई चीज कैसे हुई, उसका कारण क्या हुआ, यानि कि कोई चीज अगर हो गई है, तो उसका कारण क्या था, क्यों हुई, यह उसको relationship के लिए नहीं होती है, इस stage में वो unaware होता है, next इसके अंदर है, Children cannot acquire the idea of the others, यानि कि जो बच्चा है, वो दूसरों के ideas भी बहुत जल्दी से नहीं समझ पाता है, कि जो logical power है, उसकी कमी है, अभी वो वह जाता logic, create logic तो लगा सकता है, पर उसको sequence में बता नहीं सकता, ideas को grab नहीं कर सकता है, next is, due to mental immaturity, they can focus only one aspect of problem, during problem solving, यानि कि जो mental immaturity है, अभी क्या है, बच्चे के अंदर mature नहीं है, तो इस वज़े से क्या है, कि जो एक problem है, उसका सिर्फ वो एक aspect ही देख सकता है, एक ही पहलू देख सकता है, कि ये problem कैसे solo हो सकती है, वो multiple ideas वो नहीं लगा सकता, this makes their decision wrong, और इसी की वज़े से क्या है, कि जो उसके decision है, वो wrong हो जाते है, next हमारी third stage आ जाती है, concrete operational stage, जिसको हम बोलते है, मूर्थ संक्रिया की अवस्था, ये मूर्थ आएगा यहाँ पर, यहाँ पर मूर्थ आएगा, यहाँ नहीं आईगी उप्रिमाता, तो मूर्थ संक्रिया की अवस्था, इसको बोला जाता है, साथ से ग्यारा साल का यह age रहती है आप लोगों की, और इसके अंदर क्या है, in this stage, intelligence is demonstrated through logical and systematic manipulation of symbols related to concrete objects, तो इस stage के अंदर क्या है, जो बच्चे हैं, वो systematic जो अभी हमने का कि अभी तक नहीं थी, तो वो systematic manipulation है, और logical जो work है, वो बच्चे करने लगते हैं, और किससे related होते हैं, concrete objects से related, यानि कि जो चीज़ें उसके सामने हैं, उनके जरीए, वो logics लगा सकता है, systematic way में, अब इसके हम देख लेते हैं, points क्या-क्या है, features क्या-क्या है, तो इसका जो first feature है, वो last में लिखा हुआ है, पहले उसी को हम पढ़ लेते हैं, तो देखिए, इसका जो first feature है, वो दिया गया है, आपको in this stage egocentric thoughts diminishes, यानि कि जो stage है, इसके अंदर आप लोग जो egocentric thoughts होते हैं, बच्चों हो जाना, वो जी अब नहीं है, उसके अंदर, फिर first point है, second point है इसका, operational thinking starts, तो यहाँ पर क्या है, बच्चे की operational thinking, यानि कि किसी चीच को किस तरीके से करना है, तो यह जो एक thinking है, बच्चे के start हो जाती है, intelligence is demonstrated through logical and systematic manipulation of symbols to concrete objects, और यह जो है, इस stage के अंदर क्या है, जो बच्च logical and systematic manipulation कर सकता है, symbols की, जो concrete objects है, उनकी, जो चीज उसके सामने उसके बारे में क्या है, वो systematic way में सोच सकता है, next is, इसके अंदर, children become more practical and realistic, जो बच्चे है, वो क्या है, more practical हो जाते है, realistic हो जाते है, develops problem solving capacities, but concrete problems only, not abstract problem, यानि कि जो बच्चा है, वो problem solving capacity तो उसके अंदर आ गई है, बट यह किस से related है, सिर्फ concrete problem से है, यानि कि मूर्त, जो समस्या है, उनके, वो सिर्फ समयाधान कर सकता है, जो abstract problem है, वो अभी तक उसके अंदर नहीं आया, abstract problem को solve करना, next is, के अंदर, can categorize objects on the basis of attributes, यानि कि वो क्या है, चीजों को, जो भी उनकी quality है, जो भी उनका feature है, उसके according उनको categorized भी कर सकता है, next is, के अंदर, thinking is not systematic, यानि कि अभी जो इस thinking है, वो क्या है, systematic पूरी तरीके से नहीं है, यानि कि अभी हमने बोला, systematic को manipulation कर लेता है, बट अभी पूरी तरीके से हम उसको systematic नहीं बोल सकते, क्योंकि अभी abstract thinking नहीं कर पा रहा है, जब वो abstract thinking करने लग capacities like conversation, numeration, series, classification and relationships develop, तो उसके अंदर जो capacity है, जिसके अंदर क्या है, conservation वो कर सकता है, numeration कर सकता है, numeration देकि math के अंदर होता है, math के अंदर क्या है, कि बच्चा बहुत अच्छे, जो चीजे है, calculations है, वो अच्छे से कर पाता है, series को बच्चा समझने लगता है, series जैसे कि आपने jumble sentence दे दिये बच्चे को, कोई stories उना ही jumble sentence दे दिये, तो उसको series में लगा सकता है, classification कर सकता है, वो relationship भी develop कर सकता है, दो object जो उसने देखा हो, जैसे कि मालीची को story है, उसने पढ़ी है वो, तो उसमें वो classification कर पाएगा, relationship जो है, दो लोगों की वो बता पाएगा, कि वो friends से, क्या यानि मिस ते, क्या थे, next इसमें attention spam increasing with the age, यानि कि जो attention spam है, वो भी increases होता है, एज के साथ, बच्चा जैसे जैसे बड़ा होता है, और यह जो age group चल रहा है, 7 से 11 साल का चल रहा है, concrete operational stage का, तो यह features है, हमारी concrete operational stage के, third stage के, अब हमारी fourth stage आ जाती है, fourth stage है, हमारी formal operational stage, अपचारिक संक्रिया की अवस्था, और यह जो अवस्था रहती है, यह 12 से 18 साल की रहती है, जो इसको हम किश्वर अवस्था भी बोलते हैं, तो वो भी इसके अंदर आप लोग के आती, formal operational stage के अंदर, तो इसके features हम देख लेते, क्या है, it is the last stage of cognitive development, तो जो प्याजे की cognitive development क इसके theory उसकी last stage है, intelligence is demonstrated through logical use of symbols, अब यानि कि जब 12 से 18 साल के बच्चे की बात हो रही है, तो इसमें क्या है, बच्चा एक logical intelligence उसके अंदर आती हो, logical way में क्या है, symbols को वो पहचान सकता है, demonstrate कर सकता है, उनको use कर सकता है, उनको manipulate कर सकता है, capable of understanding abstract concept, यानि कि बच्चे को अब क्य abstract concept समझ में आने लगे है, यानि concrete stage में क्या था, सिर्फ concrete objects उसको समझ में आरे थे, concrete जो concept थे, वो समझ में आरे थे, बट ये जो stage of formal operational इसके अंदर बच्चे को abstract concept है, वो समझ में आने लगे है, ego centric thoughts written in this stage, यानि कि अभी इस stage में क्या है, दुबारा से ego centric thoughts बच्चे के अंद rational के अंदर ego centric thoughts diminishes हो गए थे, बट यहाँ पर formal stage में दुबारा से ये आप लोगों के आ गए है, next brain of the child matures, यानि कि बच्चे को दिमाग है, वो mature हो जाता है, thinking acquires order and logic, thinking के अंदर logic आने लगते है, order आने लगता है, sequence में बच्चा काम करने लगता है, series उसको समझ में आने लग लगते है, next is problem solving capacity is increasing with the age, तो age के साथ साथ बच्चे के अंदर क्या है, problem solving capacity भी बढ़ने लगती है, यानि कि समस्याँ को समाधान करने की योगिता है, वो भी बढ़ने लगती है, यानि कि पहले बच्चा जो simple equations थी सिर्फ उनको solve कर सकता था, आप बच्चा जैसे जैसे होता जाएगा, तो जो theorem होती है, hard equations होती है, उनको भी वो solve करने लगता है, next is के अंदर है, thoughts get organized and mature, जो इसके thoughts है, वो क्या है, और नाइस्ट होने लगते है, यानि एक series में होने लगया हो, अगर कोई चीज को सोच रहा है, तो logical way में step by step वो सोच रहा है, तो mature इतना हो चुका है, next is के अंदर है आप लोगों का, child formulates new hypothesis and tries to prove, तो यानि कि जो बच्चा है, वो new hypothesis बनाता है, परिकलपनाए बनाता है, और उनको सच करने की कोशिश करता है, वो prove करने की की वे या नजी जो बराया है, सही है, यानि कि एक thought आपने बनाया है, और आप उसको प्रूव कर रह हो, तो जो बच्चा है, inconsistencies को भी क्या है, समझने लगता है, कि वो किस तरीके से है, यानि अगर कोई चीज सही नहीं भी हो रही है, तो वो उसको समझने लगता है, अगर कुछ गलत हो रहा है, तो वो उसको समझने लगेगा, तो कोई step गलत हो रहा है, अगर theorem कोई बच्च वो भी क्या है एक तरीके से समझ सकता है उसको follow कर सकता है यानि कि एक होता है ना application करना किसी चीज को हम mind में सोच रहे हैं कि किस तरीके से यह हो सकती है तो वो चीज वो बच्चा कर सकता है क्योंकि abstract thinking उसके अंदर आने लगी है तो यह आप लोगे जो features थे यह features थे आपके formal operational stage कर सकता है तो इस तरीके से चार स्टेज मैंने आप लोगों के साथ में share की है यह last में एक लाइन लिखी हो यह 12-18 यह होता है starts after 12 years and last till adulthood यानि कि वह सकता तक यह आप लोगों की जो formal stage है यह रहती है and I hope कि यह आप लोगों को सारे features समझ में आये हूं क्योंकि मैंने बहुत मह points सिर्फ आप लोगों के साथ में share कर सकूँ, discuss कर सकूँ और अगर फिर भी कोई आप लोगों कोई problem ढह जाती है तो आप comment box में लिकर पूस सकते हैं और class अगर अच्छी लगी आपको समझ में आया अच्छे से तो अच्छे-चे comment जरू करें, वीडियो को like जरूर करें, चैन अदर भी आप लोगों के paper में आये हुए questions से, तो इसको आप लोग अच्छे से पढ़िए, stages को ध्यान से देखिए, सब stages को ध्यान से देखिए, और उनके जो features उनको ध्यान से पढ़िए, और जैसा कि मैं बताया, अगर कोई doubt होता है, तो comment box में लिकर आप पूछी सकते हैं और मेरे साथ इसी तरीके से बने रहेगे, जल्दी मिलती हूँ, next topic के साथ में तो अभी के लिए thank you, धन्यवाद